Hello friends, welcome back to your own channel tradetarget. सच बोलना और सच सुनना I am sure आप सभी को पसंद होगा। तो वही जो हम रेगुलर बेस पे इस चैनल पे भी करते हैं, कुछ आज थोड़ा सा हट के ये वीडियो बनाने वाले हैं, इसीलिए ये चीज़ बोल रहे हैं। आज जो बजट था पहला, यानी कि फर्स्ट फेब का बजट, यूनिक बजट इसको पहले से कहा जा रहा था, ऐसा बजट जो आज तक कभी आया ही नहीं। सच में ऐसा हुआ या फिर नहीं हुआ ये, और क्या हमारे लिए कौन से चीज़ें हुई सस्ती महंगी, या फिर शेयर बाज़ार का चैनल है, शेयर बाज़ार में कौन से सेक्टर कौन से शेयर, डिटेल में बात करेंगे, लेकिन छोटा वीडियो रखेंगे, इसलिए हम सारे चार्ट खोल खोल के लेवल एंड लेवल डिस्कस नहीं करेंगे, लेवल एंड टारगेट वो हम फिर नेक्स्ट वीडियोस में करेंगे, जैसे जैसे आप लोगों की क्वेरीज या कमेंट आते रहेंगे। आज की बात करें, आज की जो बजट है, I am sure काफ़ी लोग तो ऑलरेडी इसको पूरे टीवी में देख चुके होंगे, या फिर आप में से कुछ लोग तो कई सारे यूट्यूब पे चैनल पे उसको ऑलरेडी देख चुके होंगे, या फिर आपने न्यूज़पेपर में पढ़ लिया, ऑफिस में देख लिया हो, या फिर जो भी आपके चैनल या फिर आपका जो भी प्रोफेशन हो, लेकिन इस चैनल के साथ जुड़ आप जुड़े हो, आप रेगुलर बेस पर देखते हो, तो मेरा एक काम है, एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि जितना भी पूरा बजट है उसका एक क्रक्स आप सभी सामने लेके आए। शुरू करते हैं सीधा। सबसे पहले बोला, काफ़ी टाइम से, यानी आज से पंद्रह बीस दिन पहले से बोला गया था, और ये हमने नहीं बोला, आपने नहीं बोला, हमारी जो ऑनरेबल हैं, हमारी एफएम जो है, उन्होंने कहा था, सीतारमन जी ने, कि इस बार का जो बजट होगा वो सौ साल में ऐसा बजट नहीं आया है। ये उन्होंने अपने मुंह से बोला था। तो मार्केट में क्या हो रहा था कि भाई ऐसा क्या आने वाला है, क्या कुछ ऐसा ही हाहाकार हो जाएगा, या फिर बिल्कुल जो आज आपने देखा वो कुछ छाता फाड़ के मार्केट ऊपर चला गया, जितने रेजिस्टेंस थे ऊपर चले गए। उसके भी रीज़न जानेंगे कि क्यों गए, क्योंकि इससे बजट ही नहीं था उसमें। जी नहीं, बजट अकेला नहीं था जो मार्केट को इतना ऊपर लिफ्ट करके चला गया। देखिए, सबसे पहले इस बजट की खूबसूरती क्या थी, सिंप्लिसिटी, सच और छुपाना आपसे कुछ नहीं, और ट्रांसपेरेंसी। ये चार चीज़ें सबसे पहले उन्होंने की। क्या क्या हुआ देखिए, मार्केट, उन मार्केट नहीं, कितना हमारा टैक्स और कितनी हमारी जो हमारी ग्रोथ है वो सब कुछ बताया गया, कोई झूठी दिलासा हमको दी नहीं गई। दूसरा, हमारे जो बैंक के रिगार्डिंग हो, इंफ्रा के रिगार्डिंग हो, या फिर हमारे टैक्स के रिगार्डिंग हो, सब कुछ क्लियर किया। जो पिछले साल का टैक्स का स्लैब था उसी को कंटिन्यू किया, यानी कि हमको बहुत सारा कन्फ्यूज़न किया नहीं था। क्योंकि अभी भी अगर आप किसी को, कोई पांच लोगों को पूछ लो कि हमारा टैक्स का स्लैब क्या है, अभी भी लोग पिछले वाले जो पिछले साल का जो बजट आया था उस पर कंफ्यूज हैं कि यार पहले, क्योंकि उसमें दो चीज़ें थी, न्यू एंड ओल्ड। तो अब अगर उसको और मॉडिफाई कर देते इस साल भी तो लोग काफ़ी कंफ्यूज हो जाते। सबसे पहले ट्रांसपेरेंसी, ट्रांसपेरेंसी रखी कि जो चल रहा है वही चल रहा है। प्लस दूसरा, सेवेंटी फाइव से ऊपर सीनियर सिटीजन को लिए टैक्स के लिए उनको माफ़ी दी, उनको माफ़ हुए, जो उनके लिए अच्छा खबर है। प्लस सारे नंबर मैं आपको इस वीडियो में नहीं बताऊंगा, ऑलरेडी आप वो नंबर्स पढ़ चुके हैं और ना ही वो नंबर आपको इस वीडियो के देखने के बाद याद रहना, इसलिए सिर्फ करेक्ट बताने वाला हूँ क्या क्या हो रहा है। इंफ्रा के ऊपर काफ़ी हमारे गवर्नमेंट का ध्यान है पहले से भी और इस टाइम भी, और इसीलिए उन्होंने रेलवे बोल दो या फिर नॉर्मल सिटी, स्मार्ट सिटीज़ के हमने कई सारी बातें चली है, अभी भी स्मार्ट सिटीज़ पेपरों में है और पेपरों में है, दिमाग में है, असली रोड पे तो गायें बैठी हैं, वो आप इजीली हर शहर में देख सक रहे हैं, देख पा रहे हैं। तो उसको इंफ्रा बनाने के लिए, उसको बुलेट ट्रेन लाने के लिए या फिर इन बिल्कुल स्मार्ट सिटीज़ बनाने के लिए, तो इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में काफ़ी कुछ रहा, काफ़ी कुछ बोला और एक अच्छा बजट, एक अच्छा बजट भी उसके लिए पास ऑन किए। दूसरा, इंश्योरेंस के ऊपर बहुत अच्छी एक दमदार खबर उन्होंने दी है। आप जो एफ डी I था, फॉरेन डेवलप, जो फॉरेन का इन्वेस्टमेंट था, वो उसको सीधा एक झटके में 75% कर दिया है, जो कि फॉरेन इन्वेस्टर को जो एक है, उनको एक, एक लालच है, एक अट्रैक्शन है, और वो पैसा हमारे मार्केट में आएगा और वो जितने भी home loan, life insurance, health जितने भी सेक्टर हैं, उन, उस सेक्टर को काफ़ी अच्छा बेनिफिट होने वाला है। इस सेक्टर के कौन-कौन से शेयर जो हैं जो आपको रडार में बिल्कुल रखने चाहिए, H D F C life और I C I C Prudential, S B I life, ये तो और तीन, एक और है आई सी आई सी का, आई सी आई सी लंबार्ड, ये चार सेक्टर ऐसे होने हैं जो आपको लॉन्ग रन में यहाँ से काफ़ी अच्छा बेनिफिट देने वाले हैं। दूसरे जिस सेक्टर के ऊपर उनका फोकस था, जिस तरह से हमारे फार्मर ने एक काम करके दिखाया कोविड नाम के इतने भयंकर राक्षस को, या महामारी जो भी नाम आपको पसंद हो, उसको इस बार हार हार मना दी है। जहां एक तरफ बात कर रहे थे कि लोग ऑक्सफोर्ड बना देगा या फिर यूएस बना देगा, ब्रिटेन बना देगा, कोई भी बना देगा दवाई, लेकिन इंडिया पे कोई यकीन नहीं कर रहा था। जब मार्च अप्रैल की बात कर, कोई नहीं मान रहा था कि इंडिया सबसे इतना बेहतर इसके कंटेस्टेंट निकल के आएगा जो सबसे स्ट्रांग होगा, और इंडिया ने वही किया। अब क्या हो रहा है, आपने कुछ दिन पहले वो न्यूज़ भी पढ़ी होगी कि कोवैक्सीन को जो, जो, जो सीरम इंस्टीट्यूट ने बनाई है, भारत बायोटेक ने बनाई है, उसको अब बाहर की कंट्रीज़ भी ले रही हैं, ऑलरेडी उसके ऑर्डर प्लेस कर दिया है। दैट्स मीन ये हमारे फार्मा की शक्ति को बताता है, जो स्ट्रेंथ है और भी मजबूत है। तो ये सेक्टर को अभी कमज़ोर मत समझिए, ये सेक्टर आपको अभी भी आने वाले टाइम में काफ़ी अच्छा बेनिफिट देगा। सेक्टर में क-, और सेक्टर को भी और ज़्यादा प्योरीफाई कर दे, और ज़्यादा रिफाइन कर दे, और डेप्थ में जाए। divis lab इस सेक्टर का एपीआई का जो बिजनेस है, एपीआई के तीन से चार ही, चार ही सेक्टर है जो आपको आने वाले टाइम में अच्छा बूस्ट देंगे। divis lab कह लो आप, लॉरस लैब कह लो, या फिर आप आरती, आरती ड्रग कह लो, आईओएल केमिकल, ये सारे हैं, या फिर ग्रैन्यूल, ये हैं एपीआई के। तो काफ़ी इन पे नज़र रहना भी आपको इम्पोर्टेंट हो जाता है।
डिजिटल इंडिया की बात करें, वर्क फ्रॉम होम कह लो, वर्क एजुकेशन घर से कह लो या फिर कुछ भी कह लो, ये वीडियो बना रहा हूँ यूट्यूब पे, आप देख रहे हैं यूट्यूब पे सैलरीज आ रही हैं, काम हो रहा है, ऑफिस हो रहा है, गाड़ियाँ चल रही हैं, सब कुछ डिजिटलाइजेशन हो रहा है। और वो कौन कर रहा है? आईटी के थ्रू। तो आईटी को आप भूल नहीं सकते हो, इसलिए आईटी को रडार पे इस सेक्टर आने वाले टाइम में काफ़ी अच्छा यहाँ से मदद मिलेगा, बूस्ट मिलेगा। ऑलरेडी हमने जो रैली देखा है, इसका मतलब ये नहीं कि आईटी, आईटी के दिन ख़त्म हो चुके हैं। सेक्टर कौन से है? सबसे पहले जो प्रीमियम पे यहाँ पर बहुत अच्छे प्राइस पे मिल रहा है, मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था, यूट्यूब पे एक किसी सब्सक्राइबर कमेंट आया था, ओपनली लिखा था, Telegram पे बताया, खुद भी खरीदा तब भी बताया, आज फिर बता रहा हूँ। एच सी एल नौ सौ का प्राइस इतना अच्छा प्राइस लगता है, उससे नीचे आता तो बोनस था, बट उससे नीचे तो आया ही नहीं, जो बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था। टी सी एस यहाँ से अच्छा लगता है, बट मुझे एच सी एल काफ़ी अच्छा, और भी मिड कैप है जो स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल जितने भी आईटी के शेयर हैं मेरे नज़र में है। मेरे ऑलरेडी आप सभी का शेयर किया था कि जीटीटी प्रेस हुए हैं परसों के दिन, जब बिल्कुल स्टॉक अब जब मार्केट अपना लो लगा था। आज क्या हो रहा है, लोगों को लेफ्ट आउट फीलिंग हो रही है। जब मार्केट बाइंग की रेंज देता है, जब सारे स्टॉक अपने 200 डीएमए के, 100 डीएमए के आसपास या उससे भी नीचे चले गए, तब लोगों को डर लग रहा है हाथ लगाने में। अब लोग 15,000 तक खरीदेंगे और उस टाइम हम पंद्रह प्रॉफिट बुक कर रहे होंगे। तो ये अपना अपना मानना है। अभी आज लोगों को जिस हिसाब से rally left out left out feel हो रही है, बट क्या आज हमने बहुत ज़्यादा बाइंग की? जी नहीं, आज बाइंग नहीं की थी, बाइंग कल तक कर दी, धीरे धीरे एक एक दो दो चार चार छः छः अपने अपने हिसाब से, अपने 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 क्वांटिटी के हिसाब से बाइंग करते रहे। नेक्स्ट शेयर के ऊपर उन्होंने काफ़ी ध्यान दिया है, रियल्टी सर, रियल्टी जो रियल्टी नहीं, रियल एस्टेट, रियल एस्टेट एक सेक्टर है जो काफ़ी टाइम से दबा हुआ है। ये समझ लो किसी आदमी का बहुत टाइम से गला दबाया है, वो सेक्टर का अब बिल्कुल टाइम आ चुका है उठने का। जब ये सेक्टर उठ रहा है, क्योंकि गवर्नमेंट का फोकस है, टैक्स टैक्सेस के ऊपर भी रिलीज़ हुआ है, तो इसके वजह से ये सेक्टर भी यहाँ से, यहाँ से आपको अच्छा खासा जंप करता हुआ दिखाएगा आने वाले समय में। और कोविड की दवाइयाँ आ गई है, काम चलने लगा है, तो इसके, इसको, इसको भी हम यहाँ से भूल नहीं सकते हैं। स्मार्ट सिटीज़ की हम बात करते ही हैं, अगर चाहे हमको कितनी अच्छे फ्लाईओवर बनाने हैं या फिर कुछ पुल बनाने हैं या फिर सड़कें बनाने हैं, कुछ भी डिजिटलाइजेशन करना है, स्मार्ट सिटी यानी इंफ्रा, और इंफ्रा में अगर इंडिया को आगे बढ़ना है तो एल एन टी को काम करना होगा, तभी आगे बढ़ेंगे। ये मैं हर वीडियो में बोलता हूँ आप सभी को, और वो आपको इसीलिए आज एल एन टी करीबन सात परसेंट आपको भागता हुआ दिखा। तो इस चीज़ को अभी भी और भी जितने इंफ्रा के रिलेटेड जितने भी शेयर हैं वो आज आपको भागते हुए दिखे और आने वाले टाइम में और भी आपको भागते हुए दिखेंगे, क्योंकि कोविड की वजह से काफ़ी सारे प्रोजेक्ट रुके हुए थे और वो एक-, एकदम से अब एक बहुत तेज़ी से आ गए यार। और आप डेली अगर अभी इस वीडियो के बाद आप तुरंत देखते हो एल एन टी की न्यूज़ पढ़ते हो, काफ़ी सारे न्यूज़ हैं कि उनको एक के बाद एक के बाद नए ऑर्डर मिलते जा रहे हैं।
इन्हीं सब चीज़ों की वजह से मार्केट में भी क्या हुआ, आप देख सकते पाँच परसेंट सेंसेक्स, nifty फिफ्टी चार, वो भी पाँच परसेंट, bank nifty आठ परसेंट से ऊपर और मिड कैप तीन परसेंट। ये कोई ऐसा लग रहा है जैसे कोई शेयर देख रहे हैं हम, वो भी स्मॉल कैप जो पाँच पाँच छः छः परसेंट आज भाग गए, बट नहीं, ये इंडेक्स हैं हमारे आज के, यही वो चीज़ें हैं। क्यों भागे, कहाँ तक भाग सकते हैं, वो बात करते हैं। वीडियो बना रहा था उस वक्त एस जी एक्स nifty आप देख सकते हैं चौदह हज़ार तीन सौ इक्कीस के आसपास, यानी बंद हुए थे चौदह हज़ार दो सौ इक्यासी के आसपास, यानी कि ऊपर ही दिख रहे हैं, अभी भी ऊपर दिख रहा है। सुबह देखते हैं कैसे कारोबार करता हुआ नजर आएगा। डेक्स की बात कर रहे हैं या फिर कैक की बात कर ले या फुटसे की बात कर ले, सभी ग्लोबल मार्केट में आप पॉजिटिविटी थी। सुबह मॉर्निंग अपडेट में आप मैं आपको सभी को कहा था मैंने कि आज जो बजट हमारा आना है, लेकिन नज़रें पूरी दुनिया हम पे लगा के बैठी है, क्योंकि इंडिया इतना बड़ा सर्विस प्रोवाइडर है, इतना बड़ा बिजनेस है यहाँ, इतनी बड़ी पॉपुलेशन है, तो सारी कंट्रीज़ यहाँ यहाँ बिजनेस करती। यहाँ कुछ पॉलिसी में गड़बड़ होती है तो वो लोगों के लिए भी चिंता का विषय होता है और मार्केट उसको बख्शता नहीं। और मार्केट को खुशी हुई तो मार्केट ने आपको, आपको आपके जेब, जेबों में भरने में कसर नहीं छोड़ी आज के दिन। और यहाँ तो बिल्कुल माहौल ही कुछ, यहाँ कुछ अंदाज ही कुछ और था। आप देख सकते हैं इंडसइंड बैंक चौदह परसेंट, आई सी आई सी बैंक बारह परसेंट, बजाज फिनसर्व ग्यारह, मतलब दस के होड़ लगी थी कि कौन कितना जल्दी आगे बढ़ सकता है। और वही देख लो, इंडसइंड बैंक तो ये तो भाई है, गिरने में भी तेज़ है, भागने में भी तेज़ है। तो ये है, कहाँ आ गया था ये कोविड के टाइम में, ढाई सौ तीन सौ रुपये आ गया था, और आज देखो नौ सौ तीस। जिन लोगों ने वहाँ ख़रीदा, क्या बात है। बजाज फाइनेंस अट्ठारह सौ रुपये से लेकर आज देखो कहाँ पहुँच गया। लेकिन ऐसा नहीं मार्केट में सिर्फ हरा ही हरा था, कहीं कहीं लालिमा भी थी, वो भी अच्छे खासे लालिमा। आप देखो यूपीएल जब मार्केट गिर रही थी, आप समझ रहे हो इस चीज़ को, साइकोलॉजी समझ, जब मार्केट गिर रही थी तो ये शेयर भाग रहे थे भाई साहब, 600 के पार पहुंच गए थे आसपास, कहाँ से 400 से। उस टाइम इसमें पंप किया जा रहा था, और जब अच्छी न्यूज़ आ गई तो इसका पैसा, उसका प्रॉफिट बुक कर लिया गया, और आज ही दिन क्लोज टू फाइव परसेंट में करेक्शन। डॉक्टर रेड्डी आप देख सकते हो, सिप्ला, यानी कि कुछ शेयर में ऐसा नहीं है कि आज हंड्रेड बिल्कुल थाउजेंड सोलह सौ के सोलह सौ जितने शेयर हैं सारे के सारे पॉजिटिव, जी नहीं, प्रॉफिट बुकिंग भी साइड बाय साइड चल रही थी, लेकिन ओवरऑल स्ट्रेंथ आए हाय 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 वो आपको यहाँ दिख रहा है बारह सौ बत्तीस शेयर ऊपर यानी ग्रीन और पाँच सौ सत्रह यानी डाउन। बहुत दिनों के बाद आंखों को सुकून मिलने वाला ये एक फिगर मिला है जो ये बताता है मार्केट की जो स्ट्रेंथ थी काफ़ी स्ट्रॉन्ग थी। आज बात करें इंडिकेटर, मॉर्निंग में बात किया था, बहुत तगड़ी चीज़ होती है इंडिया विक्स, आज ही के दिन यानी आठ परसेंट का पहले ही दिन करेक्ट हो चुका है। और सुबह मॉर्निंग अपडेट में मैंने बताया 26 को क्रॉस कर दिया था। अगर जिन भी लोगों को याद है, किसी एक भी सिंगल पर्सन को याद है, आज से दो महीने या दो महीने पहले नहीं, तीन हफ्ते पहले बता दिया था कि बजट के दिन तक एक बार इंडिया विक्स सत्ताईस टच कर देगा, और आज देखें 26 प्लस टच कर गया था। तो वही मैं बता रहा हूँ, अब जैसे जैसे कूल होता जाएगा मार्केट में इन्वेस्टमेंट करने का, ट्रेडिंग करने का मज़ा आने वाला है। और जैसे जैसे पंद्रह हज़ार के लोग, जो लोग लेफ्ट आउट फील कर रहे हैं, जो लोग जो इतने बेहतरीन जो बिल्कुल सेल मार्केट में बारह सौ के एक हज़ार पॉइंट का जो करेक्शन आया था, उसमें बाई नहीं कर पाए उनको लेफ्ट आउट फील होगा, वो लोग और बाई करेंगे, हैवी बाइंग करेंगे और, और मार्केट को और ऊपर लेके जाएंगे और हम लोग का तो प्रॉफिट बनता रहेगा। नंबर्स निकल के आए हैं, आप देखो फर्स्ट फैब का यानी कि बुल की एंट्री हो चुकी है मार्केट में। आप काफ़ी दिनों से एफ I S की तरफ से आप सेलिंग देख रहे थे और आज देखिए एक हज़ार चार सौ चौरानबे करोड़ की आज बाइंग, वहीं एफ I S की शुरू हो गए, डी I S शुरू हो गए अगेन सेलिंग में, नाइन्टी सी आर की उन्होंने सेलिंग, जो एक छोटा नंबर है, कल आने वाले टाइम में देखते हैं कि कैसे नंबर निकल के आते हैं। मार्केट का बाउंस करने के पहले रीज़न देख लेते हैं अब क्या हुआ। बजट, क्या बजट अकेला था? जी नहीं, मार्केट काफ़ी टाइम से ओवरसोल्ड हुए पड़े थे। ओवरसोल्ड के सारे सेक्टर बोल दो, पूरा सेक्टर के शेयर बोल दो या फिर ओवरऑल मार्केट बोल दो। पुट कॉल रेशियो, दूसरा पॉइंट, पुट कॉल रेशियो वन से नीचे का नीचे नीचे ट्रैवल कर रहा था, वो भी काफ़ी टाइम से, सस्टेन इतना टाइम तक नहीं, एक बाउंस बैक आना ही था और वो बाउंस बैक मार्केट को क्या चाहिए, ट्रिगर चाहिए, और वो ट्रिगर बजट ने दे दिया। दूसरा पॉइंट, ओवरसोल्ड थे, तो पहला ओवरसोल्ड, दूसरा पुट कॉल रेशियो और तीसरा तो बजट, और चौथे जो उन्होंने इस बार का जो बजट है वो सौ साल जिस हिसाब से उन्होंने बोला था, सौ साल तक तो मुझे नहीं पता, वो कैलकुलेशन मैंने इस वीडियो बनाने के लिए की नहीं, लेकिन हाँ काफ़ी अच्छा बजट पिछली बार भी रिकॉर्ड हुआ था बजट में सबसे ज़्यादा लंबा भाषण देने का वो था, लेकिन इस बार का जो रिकॉर्ड बना है वो बहुत अच्छा, ट्रांसपेरेंसी, सरल, सुशील, जिसे कहते हैं ना कुछ भी कह रहे हैं आप समझ लो, ऐसा उन्होंने भाषण दिया और सब कुछ क्लियर किया कि इतना हमारी ग्रोथ हो सकती है, है हम इतने नेगेटिव में रहेंगे, इतने रहेंगे, इतना टैक्स हमारे पास आएगा, इतना है और ये ये कमियां हैं, मतलब कुछ हमारी जनता से छुपाया नहीं गया। अननेसेसरी कि गवर्नमेंट के पास पैसा नहीं है तो हमारे पास टैक्स थोपा नहीं गया, जो चल रहा है वो चलता गया, जो नहीं, जिसको टैक्स को नहीं काट सकते थे और वो उसको अननेसेसरी का कोई टर्म्स एंड कंडीशन लगा के काटा भी नहीं गया, बोला कि आपसे ना ले रहे ना आपको छूट दे रहे, जो चल रहा है चलने दो, प्लस सीनियर सिटीजन को थोड़ा सा उन्होंने एडवांटेज दे दिया है। होप ये वीडियो आपको कुछ समझ में आया, क्योंकि बहुत सारे ऑलरेडी वीडियो होने को तो बहुत सारा लंबा हो सकता था, बट उससे क्या होता, आप लोग ऑलरेडी काफ़ी सारी वीडियोस देख चुके हैं, लेकिन इस वीडियो का बनाने का वही था कि सरल आसान भाषा में आप लोगों को चीज़ें बता दी जाए और कौन से वो सेक्टर होंगे जिन पे हमारा ध्यान रखना काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता, जो अभी तक नहीं था, जैसे कि रियल एस्टेट हो गया था, banking sector आप देखो क्योंकि ऊपर से पुराने पीएसयू यानी कि पीएसयू बैंक जो पहले नहीं चले थे या लो, हम लोग जनरली इंटरेस्ट हट जाता है, उसके ऊपर भी कुछ अच्छा अच्छा बोला हो, अच्छे कुछ प्लान्स है गवर्नमेंट के, उसके वजह से गवर्नमेंट ने एक अपना इंटेंशन जो बिल्कुल जाहिर किया है और काम करने की तरफ ज़्यादा ध्यान दिया, यानी कि काम करने का दिखावा कम किया है। This is important market को, मार्केट को अच्छी लगी, अदरवाइज़ अच्छी नहीं लगती तो पिछली बार का बजट आपको याद होगा। जिन लोगों को नहीं याद है आज ही का दिन का कैंडल उठा के देख लीजिए, सब समझ में आ जाएगा। वो भी बजट का कैंडल था और आज का बजट का, यानी कि बजट हमारा जो budget 2021 है हिट हो गया।
चलिए, अगर वीडियो में कुछ भी पसंद आता है तो लाइक करे बिना नहीं जाइए और चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। और फ्री demat अकाउंट ओपनिंग का लिंक डिस्क्रिप्शन में, चाहे तो आप उसका पार्ट बन सकते हो, प्राइवेट चैनल पर जुड़ने का पार्ट भी पूरा डिटेल में लिखा हुआ है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कल morning update. Till the time, happy investing, thank you so much.